हेलो दोस्तों, this is Krishna Vashisht and आप मुझे सुन रहे हैं आपके अपने फेवरेट चैनल जिसका नाम है टेट्स गुरु। और आज हम पढ़ने वाले हैं लैंग्वेज एंड Thoughts. यहाँ पे प्रिपरेशन चल रही है ctet 2020 के लिए। एग्ज़ाम पोस्टपोन हुआ है लेकिन एग्ज़ाम कैंसिल नहीं हुआ है। अगर एग्ज़ाम जुलाई में नहीं हुआ तो हो सकता है अगस्त, सितंबर या अक्टूबर में हो जाए। दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना टेट्स गुरु चैनल को अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल को विजिट कर रहे हैं। साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इससे फ़ायदा ये होगा कि जब जब इस चैनल पे कोई भी वीडियो अपलोड होगी तो आपको फ्री में नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। और चलते हैं आज लैंग्वेज एंड Thoughts को अच्छे से समझते हैं। बिल्कुल छोटा सा लेक्चर आज मैं दूंगा जिससे कि आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। बेसिकली एक डिबेट है लैंग्वेज एंड Thoughts को लेके कि बेसिकली लैंग्वेज पहले आती है या Thoughts पहले आता है, ठीक है। तो इस पे मैं आपको बेसिकली जो पियाजे या फिर लेव वाइगोत्स्की की जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो भी मैं आपको समझा दूंगा, क्योंकि एग्ज़ाम में उन्हीं पॉइंट ऑफ व्यू को लेके क्वेश्चन आता है कि पियाजे ने क्या बोला हुआ है लैंग्वेज एंड Thoughts के ऊपर और वाइगोत्स्की ने क्या बोला हुआ है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी मोमेंट। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पे लिखा हुआ है language and thought, do we think what we say और से what we think. तो बेसिकली क्या हम, हम जो सोचते हैं क्या वो बोलते हैं? क्या हम जो सोचते हैं क्या वो बोलते हैं? क्या आपको पता है ये चीज़? नहीं ना। और क्या हम जो बोलते हैं वो सोचते हैं? ठीक है। तो ये बिल्कुल एक डिफरेंट तरीके का एक फेनोमेना है, एक प्रोसेस है, एक प्रकार की डिबेट है, क्योंकि साइकोलॉजी के अंदर काफ़ी सारी डिबेट पहले से ही चली हुई हैं। जैसे कि एक फेमस डिबेट आपको पता होगी नेचर वर्सेस नर्चर की, ठीक है। तो कुछ ऐसा ही है ये, क्योंकि पियाजे ने कुछ और बोला था और वाइगोत्स्की ने बिल्कुल उसके उल्टा बोला था। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले, do we think what we say, क्या जो हम समझते हैं, जो हम सोचते हैं क्या वो बोलते हैं, या फिर जो हम बोलते हैं क्या वो समझते हैं, क्या वो सोचते हैं? What is the precise relationship between language and thought. अब लैंग्वेज एंड Thoughts को लेके इनके बीच में क्या संबंध है, क्या रिलेशनशिप है, that we are gonna see in this video session. So be with me, मैं आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर करा दूंगा। उसके बाद there are to possibility. अब देखो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, तो वन बाई वन करके हम इन पॉसिबिलिटीज़ को पढ़ने जा रहे हैं, रीड करने जा रहे हैं, तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा। ओके, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हम इस दृष्टिकोण को लेकर चलते हैं कि language shapes thought. Language shapes thought, कि जो भाषा है वो थॉट को शेप करती है। तो it means यहाँ पे लैंग्वेज को बोला जा रहा है कि वो पहले आ रही है, थॉट को बोला जा रहा है कि वो बाद में आ रहा है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले one possibility known as the linguistic relativity hypothesis. अब लिंग्विस्टिक का क्या मतलब है? मैंने कुछ दिनों पहले एक लेक्चर लिया था जहाँ पे मैंने आपको समझाया था लिंग्विस्टिक का क्या मतलब है। लिंग्विस्टिक का मतलब है कि एक ऐसा पर्सन जो कि बहुत सारी लैंग्वेजेस को जानता है, ठीक है। एक ऐसा पर्सन जो मोर देन वन लैंग्वेज को जानता है। मान लो किसी को चार लैंग्वेज है, किसी को पांच लैंग्वेज पता है, तो उसका ये पर्सपेक्टिव लेके चल रहा है। ओके, ठीक है। अच्छा, आगे चलते हैं। Suggest that language actually shapes और डिटरमाइन थॉट, ठीक है। वोर्फ 1956 का ये दृष्टिकोण है। तो लिंग्विस्टिक अप्रोच को लेके यहाँ पे बात की गई है। लिंग्विस्टिक का मैंने आपको मतलब पहले ही बता दिया है कि आपको अगर चार पाँच छः भाषा अगर आपको आती है तो हम कह सकते हैं कि आपकी जो लैंग्वेज है दैट शेप्स योर थॉट, कि आपकी जो भाषा है वो आपके विचारों को कंट्रोल करती है, ठीक है। अब कैसे इस बात को हम आगे समझेंगे। अकॉर्डिंग टू दिस व्यू, इस व्यू के अनुसार पीपल हु स्पीक, जो पीपल बोलते हैं डिफरेंट लैंग्वेजेस में एक्चुअली परसीव, वो एक्चुअली परसीव करते हैं, परसीव का मतलब गेन करना होता है, एक्चुअली गेन करते हैं the world in different ways, ठीक है। इस वर्ल्ड को जो, जो पीपल, जो person more than one language जानता है, जो कि they, they know many languages, they know how to speak many languages, तो वो इस वर्ल्ड को डिफरेंट तरीके से परसीव करते हैं एज कंपेयर जो कि पर्सन सिर्फ एक ही लैंग्वेज बोलता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो पर्सन सपोज करो पांच लैंग्वेज बोल रहा है, मान लो ए पर्सन है वो पांच लैंग्वेज बोल रहा है और आप जो है वो एक ही लैंग्वेज को बोल रहे हो, तो जो पांच लैंग्वेज बोल रहा है वो इस वर्ल्ड को एक अलग तरीके से परसीव करने की कोशिश करेगा। परसीव करना मतलब एक अलग तरीके से समझने की कोशिश करेगा। और जो सिर्फ एक ही लैंग्वेज जानता है वो इस वर्ल्ड को अपनी एक भाषा के अकॉर्डिंग ही समझने की कोशिश करता है जस्ट, ठीक है। अच्छा, their thinking is determined by the words, क्योंकि ऐसा बोला गया है कि जो इंसान बहुत सारी लैंग्वेज को जानता है, जो इंसान बहुत सारी लैंग्वेज को जानने का इच्छुक है या फिर वो जानता है, तो वो एक्चुअली में वर्ड के हिसाब से इस, अ, सारी चीज़ों को समझता है। उसकी जो थिंकिंग है वो वर्ड के हिसाब से हो जाती है, ठीक है, जो वर्ड उनके ब्रेन के अंदर स्टोर है। अब जैसे एक एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे कि आपके ये जैसे ये होते हैं एस्कीमोज होते हैं, एस्कीमोज, अ, वो होते हैं जो कि बहुत सारी भाषाएं जानते हैं। अब who have many different words to describe snow. अब देखो स्नो का यहाँ पे एग्जांपल लिया है। स्नो एक का जो स्नो होती है वो आपकी बर्फ़ होती है बेसिकली। अब एस्कीमोज क्या होते हैं, वो, वो काफ़ी सारी भाषाएं जानते हैं। अब स्नो, स्नो का जो मीनिंग है उनको एक से ज़्यादा भाषाओं में पता है। उनको पता है कि स्नो को इंग्लिश में क्या कहते हैं, स्नो ही कहते हैं। उनको पता है स्नो को, जैसे सपोज मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, स्नो को हिंदी में क्या कहते हैं, स्नो को तेलुगु में क्या कहते हैं, स्नो को फ्रेंच में क्या कहते हैं, स्नो को जर्मन में क्या कहते हैं। अब ऐसा इंसान जिसने बहुत सारी भाषाएं समझी हुई हैं वो स्नो को एक से ज़्यादा वर्ड में डिस्क्राइब कर सकता है। तो एक्चुअली उसका जो, उसका जो थॉट है वो इन्फ्लुएंस्ड बाई है वर्ड से। वर्ड्स बहुत सारे जानता है वो, एक ही वर्ड के मीनिंग बहुत सारे अलग-अलग भाषाओं में वो जानता है, अलग-अलग भाषाओं में जानता है। तो उसकी जो थॉट है कहीं ना कहीं कंट्रोल होगी, इन्फ्लुएंस होगी उसके थिंकिंग से, या उसकी सॉरी उसकी लैंग्वेज से, ठीक है। अच्छा, may actually perceive this aspect of physical world different from English speaking people who have only one word. अब मान लो जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया है कि भाई एक इंसान केवल एक ही लैंग्वेज जानता है। जैसे मान लो अब मैं अपना ही एग्जांपल ले लेता हूँ, जैसे सपोज करो मैं इंग्लिश जानता हूँ, तो मैं केवल इंग्लिश जानता हूँ तो मेरे को सिर्फ एक ही वर्ड पता है, ठीक है भाई, इसका ये मीनिंग है इंग्लिश में। लेकिन जो इंसान पांच लैंग्वेज पहले से ही जानता है तो उसको उस स्पेसिफिक वर्ड के पांच मीनिंग पता है डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस के अंदर, तो उसके दिमाग में ज़्यादा वर्ड होंगे, ठीक है, क्योंकि वो पांच लैंग्वेज का जानकार है और कहीं ना कहीं उसकी जो लैंग्वेज है उसके थॉट को शेप करेगी वहाँ पे, ठीक है। तो एक पर्सपेक्टिव इस तरीके से सोचा गया है कि लैंग्वेज शेप्स थॉट, ठीक है। तो ये this may be the first perspective. अब सेकंड पर्सपेक्टिव लेके चलते हैं, थॉट शेप्स लैंग्वेज की। चलो देखते हैं इसमें थॉट शेप लैंग्वेज की, भाई थॉट जो है लैंग्वेज को शेप करता है। तो बेसिकली ये पर्सपेक्टिव भी कहीं ना कहीं लिंग्विस्टिक रिलेटिविटी अप्रोच से जुड़ा हुआ है, ठीक है। Other possibility known as linguistic relativity approach, जो कि मितुरा एंड ओकामोटो 1989 का पर्सपेक्टिव है, suggest that thought shapes language. This position suggest that language merely reflects the what we think, ठीक है। मतलब ये बताता है कि बेसिकली इसमें ज़्यादा कुछ खास बताने का है नहीं, ये सिंपल ये बताता है कि किस तरीके से थॉट जो है वो लैंग्वेज को शेप करता है। बेसिकली जो हमारी लैंग्वेज है वो हमारी थिंकिंग को मरली रिफ्लेक्ट करती है। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि जो थॉट है वो शेप को, वो थॉट है जो है वो लैंग्वेज को शेप करता है, ठीक है। अब आइए थोड़ा सा मैं आपको प्याजे का दृष्टिकोण और लेव वाइगोत्स्की का दृष्टिकोण समझा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये एग्जाम में ज़रूर आता है कि प्याजे, व्हाट प्याजे सेज, बेसिकली प्याजे क्या सोचते हैं। तो देखो बच्चों ध्यान से इस इस बात का एक बार नोट बना लेना, इस पॉइंट का, इस स्टेटमेंट का जो कि मैं आपको कहने वाला हूँ। अकॉर्डिंग टू प्याजे, अकॉर्डिंग टू प्याजे, प्याजे के अकॉर्डिंग जो है लैंग्वेज पहले आती है, सॉरी थॉट पहले आता है, बाद में आती है लैंग्वेज, ठीक है। प्याजे ने ये कहा है कि भाई थॉट्स जो दिमाग में पहले स्कीमा बनते हैं, it comes first, then जो Thoughts हैं उसको डिस्क्राइब करने के लिए, उसको एक्सप्रेस करने के लिए हमें जो है लैंग्वेज की ज़रूरत पड़ती है, हमें स्पीच की ज़रूरत पड़ती है, जिसके थ्रू हम केवल कम्युनिकेशन करते हैं, ठीक है। तो thought comes first, language comes later. हालांकि ये चीज़ मैंने पहले पढ़ाई हुई है, आप टैक्स गुरु के होम पेज पे जाओ और वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट मिलेगी। प्लेलिस्ट में सीडीपी के नाम से एक प्लेलिस्ट है, ठीक है, सीडीपी। तो वहाँ पे जो है ctet मिशन के नाम से एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पे मैंने प्याजे वाइगोत्स्की के लेक्चर काफ़ी सारे डाले हुए हैं। आपको मैंने बता दिया है कि I told about the difference between पियाजे and Lev Vygotsky के, इनके बीच में क्या डिफरेंस थे। तो बेसिकली प्याजे के अकॉर्डिंग Thoughts पहले आता है, लैंग्वेज आपके बाद में आती है। तो ये चीज़ आप अपने दिमाग में सेट कर लें, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं कि बेसिकली जो है वाइगोत्स्की का क्या कहना था। तो वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग, वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग वाइगोत्स्की ने क्या कहा है कि भाई एक्चुअली में लैंग्वेज और Thoughts ये आपके जब कोई बच्चा बिगिनर होता है, मतलब किसी भी सोशल एक्टिविटी में वो इन्वॉल्व नहीं होता, क्योंकि वाइगोत्स्की की जो थ्योरी है वो कम्प्लीटली सोशल है, तो उसकी लैंग्वेज और उसके थॉट ये डिफरेंट होते हैं, मतलब there is no connection between language and thoughts, ठीक है, ये बात आप समझ लो। जैसे जैसे बच्चा जो है सोशल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होगा, ठीक है, सोशली वो इन्वॉल्व होगा ज़्यादा से ज़्यादा, तो इस एनवायरनमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा सीखेगा। तो होगा क्या, after two months three months language और Thoughts ये आपके जो है मर्ज होना स्टार्ट हो जाते हैं। मर्ज मतलब लैंग्वेज और Thoughts आपस में एक दूसरे में मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। और आफ्टर फ्यू मंथ्स क्या होगा, आपका सिर्फ एक ही सर्कल होगा, मतलब एक सर्कल दूसरे सर्कल को एकदम से कोइंसाइड कर लेगा, मतलब एक दूसरे के जस्ट ऊपर आ जाएंगे, और लैंग्वेज भी उसमें ही होगी और Thoughts भी उसमें ही होगा। तो कहने का मतलब ये है कि अकॉर्डिंग टू वाइगोत्स्की इन्होंने पहले लैंग्वेज और Thoughts को इंडिपेंडेंट टर्म्स माने हैं, ठीक है, भाई लैंग्वेज एक अलग चीज़ है और आपकी Thoughts एक अलग चीज़ है, लेकिन after few months language and thoughts they merged into each other, ठीक है, तो ये चीज़ होती है। तो ये ऐसा माना था वाइगोत्स्की का। तो मैंने आपको पियाजे का पर्सपेक्टिव बता दिया, वाइगोत्स्की का पर्सपेक्टिव बता दिया। So we have discussed everything in the context of language and thoughts. यहाँ पे I don't think so कि मैंने कोई टॉपिक आपके लिए छोड़ा है, मैंने सब कुछ कवर कर लिया है। आज का सिर्फ एक छोटा सा लेक्चर था ये, ठीक है, इसमें ज़्यादा कुछ बताने को नहीं था, सिर्फ ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है पियाजे और वाइगोत्स्की का, तो ये आप जो है अच्छे से समझ लें, ठीक है। और ये बेसिकली एक प्रकार की डिबेट है, we exactly don't know what happens, language shapes thought और Thought shapes language, ठीक है, तो ये चीज़ें नहीं पता, तो बड़ी खुशी हो रही है। आज मैंने इंटेलिजेंस तो मैंने पहले ख़त्म करा ही दिया था आप लोगों के लिए, आज मैंने Thoughts एंड लैंग्वेज को भी ख़त्म करा दिया है, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइम हम किसी नए टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, मोस्ट प्रोबेबली प्रोग्रेसिव एजुकेशन के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि सीडीपी के अंदर यानी कि साइकोलॉजी के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, क्योंकि एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है वहाँ से, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही, थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए, और आपका दिन शुभ रहे। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।